नमस्कार, आप सभी का मेरे YouTube channel Urmila'scorner में स्वागत है। आज हम बताएंगे अरबी के पत्ते की रेकवाच, जो कि बिहारी स्टाइल में बनाएंगे और इसके कुछ टिप्स है जिसे आप फॉलो करेंगे तो आपके गले में बिल्कुल भी खुजली नहीं होगी। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अरबी के पत्ते को ले लेंगे और इसे अच्छी तरह से धोकर सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे। और इस अरबी के पत्ते में पीछे में जो डंठल से हम लोग तोड़ के लाते हैं उसका कुछ भाग ये जो बचा रहता है उसे अच्छी तरह से काट कर निकाल देंगे, नहीं तो क्या होता है कि इससे भी खुजली होने के चांसेस रहते हैं। तो इस तरह से सारे पत्तों के पीछे हल्का सा जो डंठल है काट लेंगे और बेलन से बेल कर इसे हल्का सीधा कर लेंगे। इसमें हम मसाले पीस कर डालेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से मसाले डाल रहे हैं। तो इसमें हम लेंगे तीन चम्मच धनिया, दो चम्मच जीरा, आधा चम्मच गोलकी, दो इंच दो टुकड़ा, तीन चार टुकड़े करके अदरक ले लेंगे और दो लहसुन के पोट को हम छील कर ले लेंगे। यहाँ पर हम लाल मिर्च नहीं डाल रहे हैं, आप चाहे तो लाल मिर्च डाल सकते हैं। हम यहाँ पर लाल मिर्च की जगह पर पंद्रह बीस जो है हरी मिर्च ही डाल रहे हैं। आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें डाल देंगे हम चार पाँच लौंग। इन सारे मसाले को हम मिक्सी में पीस लेंगे। अब हम एक डो तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं दो कप बेसन, डेढ़ चम्मच हल्दी। गले में खुजली ना हो उसके लिए हम यहाँ पर डाल रहे तीन चम्मच आमचूर पाउडर। ये इसकी खास टिप्स है। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो तीन नींबू के रस या फिर, अ, आम का अचार भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसे थोड़ा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक कप चावल पाउडर। जो मसाले हम पीस कर रखे थे उसे डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालेंगे। नमक थोड़ा चटक ही डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसे हम एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। ज़्यादा घोल जो इसका होगा ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होगा और ज़्यादा पतला भी नहीं होगा। ये देखिए इस तरह का हम यहाँ पर घोल तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं पेठा बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम सबसे बड़ा पत्ता जो होगा हम उसे लेंगे और उसे सबसे पहले रख करके और चारों ओर से उस पर हम जो बेसन का जो घोल तैयार किए उसे लगाएंगे और जो भी छोटे पत्ते होंगे उसे हम बीच में डालेंगे और ऐसे करते करते सारे पत्ते पे हम बेसन लपेटेंगे। बाहरी पत्ता भी हम थोड़ा बड़ा रखेंगे और शुरुआत का पत्ता बड़ा रखेंगे और बेसन लगा करके दोनों तरफ से ये देखिए इस तरह से हम लपेट लेंगे। और बेसन यहाँ पर जो है हमारा फेविकॉल पेस्ट का काम करता है। तो जहाँ भी हमारा पत्ता न चिपक रहा हो वहाँ पे हम बेसन का पेस्ट लगा देंगे और उसे चिपका देंगे और इस तरह से टाइट हाथों से पकड़ते हुए हम इसका रोल बनाएंगे। यहाँ पर हम आठ से दस पत्ते ले रहे हैं, आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा भी पत्ते ले सकते हैं।
तो इस तरह से देखिए हम पेठे को तैयार कर लिए हैं और जहाँ भी ये नहीं चिपका है और इधर दोनों तरफ में भी हम बेसन को घोल लगा देंगे और इस तरह से हम एक पेठा को बना लिए हैं। इसी तरह से हम यहाँ पर तीन रोल बनाए हैं। इसे हमें भाप में पकाना है। तो यहाँ पर हम आधा लीटर पानी ले रहे हैं और इसके ऊपर ये एक जाली रख के और एक प्लेट रख देंगे और प्लेट से इसके ऊपर में हम तीनों रोल को रख देंगे और 15 से 20 मिनट हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। मीडियम टू लो फ्लेम ही रहेगा और इसे ढक करके हम पकाएंगे। 15 से 20 मिनट हो गए हैं। अब हम इसके ढक्कन खोल कर देखते हैं और इसमें एक सीख डाल कर देखेंगे। अगर वो आराम से पास हो जा रहा तो समझेंगे कि ये पक गया है। तो ये देखिए ये बिल्कुल पक गया। चलिए अब इसे हम ठंडा करते हैं। ये अच्छी तरह से ठंडा हो गया। अब इसे हम पीस पीस में काट लेंगे, जैसा आपको पसंद हो, मोटा पतला जैसा भी है हम इसे काट लेंगे। जब भी हमें खाना हो तो हम गरम-गरम ही इसे फ्राई करेंगे और खाएंगे, बहुत ही क्रिस्पी लगेगा। तो यहाँ पर हम थोड़ा ज़्यादा ही तेल लेंगे, तीन से चार चम्मच तेल लेंगे और इसमें डालेंगे सरसों, सूखी मिर्च और सफ़ेद तिल, तीनों को डाल देंगे। थोड़ा चटकने देते हैं। चटकने के बाद हम एक एक करके यहाँ पर हम इस रेकवच को डाल देंगे और इस तरह से थोड़ा दबा दबा करके इसे अल्टी पल्टी करके हम इसे पका लेंगे, थोड़ा क्रिस्पी कर लेंगे। इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएं, मज़ा आ जाएगा। और बन जाने के बाद हम फिर इस तरह एक एक कर निकालेंगे और इसे परोसेंगे। आप सभी को हमारा ये वीडियो कैसा लगा है आप सभी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।